हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब मैं आशा करता हूँ कि आप सब स्वस्त होंगे खुश होंगे अच्छ होंगे और होंगे ही आज की इस वीडियो में आपको इंफोर्मेशन मिलने वाली है टम इंशरेंस रिलेटेड कुछ बेसिक डाउट्स के वारे में जब भी हम टम इंश पता हो तो वह भी हमारे लिए हेल्फुल हो जाता है एक डाउट यह भी रहता है कि टम इंशरेंस खुद लें या एक इंशरेंस एडवाइजर के तुरूर है सारे जो कॉमन डाउट है उनकी क्लियरेटी आपको इस वीडियो के एंड तक मिल जाएगा आप नई है तो मैं आ सारी इंफोर्मेशन के लिंक आपको वीडियो के एंड में मिल जाएंगे तो इसी बात पे आपसे कहना चाहता हूं चैनल को सब्स्क्राइब करें बैल आइकन पर क्लिक करना बिलकुल ना भूले क्योंकि आपके यहां पर इंपोर्ड़न इंफोर्मेशन मिलती है मेरा नाम है अमितरा शर्मा मैं बहुत दोस्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस अपने चैनल पर जब भी हम टम इंशुरेंस के लिए जाते हैं तो अधिकतर लोग बिस्टे किये करते हैं कि टमसेंड कंडिशन को पूरा रीड नहीं करते हैं अगर आप टम इंशुरे ना लें दूसरे प्लान में चले जाएं वही बैटर होगा नहीं तो एंड में अपकी फैमिली को सकता है कि लिए मिले भी और ना भी मिले बात करते हैं कि हमें टम इंशुरेंस को खुद लेना चाहिए या किसी इंशुरेंस एडवाइजर के थू लेना चाहिए देखिए इ इसी दरीगे का रोल Вы आपके लिए पिले करता है क्योंकि हमेशा बात करता है आपकी नीड मेंट में चाहिए अगर आपको प्रॉपर एडवाइजर मिल जाता है का उस stacks ले सकते हैं अगर आप अ थारा साल होड़ा चाहिए maximum जो cover मिलता है वो 70 तक ही मिलता है अगर आपकी 70 से ज़्यादा है तो आपको cover नहीं मिलेगा अगर आपकी 60 है next 10 years के लिए आप term insurance ले सकते हैं 65 है तो next 5 years के लिए ले सकते हैं बट अगर आप 70 years के हैं तो आप term insurance नहीं ले सकते हैं अनुसार 50 लाग से लेकर जितना भी अगर आप term insurance लेते हैं तो क्या क्या मेडिकल टेस्ट होंगे वो आप स्क्रीन पर पॉस करके पढ़ सकते हैं ये मेडिकल टेस्ट आपके होते हैं हम अपनी हेल्थ का ध्यान डखे कि हम एक अच्छा cover अगर हमें लेना है जो सैलरीड परसन होते हैं उनके लिए डॉक्यमेंटेशन अलग होते हैं इसकीन पर आप देख सकते हैं सैलरीड परसन के लिए एक passport size photo लगता है ओके अधार कार पैंट कार और उसका salary slip या form 16 और जो businessmen होते हैं उनके लिए ITR लगती है उनकी 3 years की अगर 3 years से वो continue भर रहे हैं और वो एक करोड या से उपर का वो चाहा रहे हैं इंशोरेंस तो अब यस्ती बात है लास्ट रियर का उनका ITR चाहिए होगा उनका passport size photo चाहिए होगा अधार कार और pen card चाहिए होगा यह documentation enough होगा अगर आपको information अच्छी लगी है तो like कीजिए चैनल को subscribe करें bell icon पे click करें वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और अगर आप यह जानना चाहते है कि term insurance की planning कैसे करें तो जो आपको इस screen पे इस time thumbnail दिख रहा है इस वीडियो को जा करके देखें क्योंकि यहाँ पे आपको private sector की सभी कमपनियों का जो claim ratio है वो क्या है वो आपको पता चलेगा LIC का claim ratio reality में क्या है वो आपको पता चलेगा और और भी tips and tricks पता चलेगी जिससे आप decide कर पेंगे कि आपको term insurance की planning किस तरीके से करनी है तो चलता हूँ विदा लेता हूँ मिलता हूँ अगली वीडियो में आपने वीडियो को यहाँ तक देखा उसके लिए बहुत बहुत थैंक्यू आपका प्लीज लाइक कर दीजगा जब आप लाइक करते हैं तो थोड़ा सा motivation मिलता है कि आपके लिए और अच्छी information लाई जाए तो कुछ रही है मुस्कराते रही है अपना ध्यान रखिए जय हिन जय भारत